Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankush and in our today's video I'll be discussing about crontab. तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि crontab का यूज़ क्या होता है, क्यों हम यूज़ करेंगे crontab और कौन से सिनारियो में हमने crontab को यूज़ करना चाहिए। So while you are working as a Oracle DBA या फिर Hadoop developer, कोई भी एनवायरनमेंट में जब हम काम करते हैं तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि बहुत सारे टास्क ऐसे रहेंगे कि जो रिपीटेटिंग काइंड ऑफ वर्क रहेंगे। तो रिपीटेटिंग काइंड ऑफ वर्क को अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक शेल स्क्रिप्ट बनाएंगे and we are trying to do some kind of automation. अब automation हो गया, शेल स्क्रिप्ट is ready, आपने टेस्ट कर लिया, सब कुछ सही है, बट अभी काम होता है कि उसको शेड्यूल करने का। शेड्यूल मतलब कि ये जो शेल स्क्रिप्ट है, पर्टिकुलर शेल स्क्रिप्ट जो आपने बनाई हुई है, वो कौन से टाइम पे रन होनी चाहिए। तो ये जो काम होता है scheduling करने का, तो ये आप scheduling कर सकते हैं with the help of crontab. Crontab basically होता क्या है, crontab is a scheduler. तो जो भी शेल स्क्रिप्ट आपने बनाई हुई है वो शेल स्क्रिप्ट को आप शेड्यूल कर सकते हैं crontab के हेल्प से। अब crontab अवेलेबल कहाँ पे होता है? Crontab is available on the Linux environment और Red Hat Linux, any environment, basically on the Linux environment. अगर आप विंडोज की बात करेंगे तो विंडोज में होता है टास्क शेड्यूलर, वो भी सेम इसी की तरह काम करता है, only the difference is task scheduler which is a graphical interface, और जो आपका crontab होता है which is a kind of command line interface. जैसे आपने देखा ही होगा कि Linux के अंदर हम जितने भी कमांड चलाते हैं वो कमांड लाइन इंटरफेस होता है, उसके वजह से सब कुछ कमांड से ही हमें चलाना पड़ता है। तो crontab में अगर आपको लिस्ट देखना है कि अभी तक कौन से कौन से जॉब शेड्यूल किए हुए हैं, कौन से कौन से टाइम पे, तो आप चेक कर सकते हो crontab -l command से। अगर आपको crontab के अंदर कोई नया जॉब ऐड करना है तो वो ऐड करने के लिए कमांड होता है crontab -e। अब crontab -e आप जैसे प्रेस करेंगे उसके बाद में एंटर प्रेस करने के बाद में देखेंगे तो उसका जो इंटरफेस होता है it is like VI editor. जो भी चीजें आप VI editor में कमांड टाइप करेंगे उसके बाद में सेव करने का, तो सब कुछ जो चीजें होती है it is almost similar to the VI editor. Save करने के बाद में आप उसको क्लोज कर दिया, फिर से आपको चेक करना है कि लिस्ट ऑफ crontab के अंदर को लिस्ट ऑफ जॉब्स कौन से कौन से है, तो वही कमांड आपको चेक करना है crontab -l।
अब crontab के अंदर जब आप जाएंगे, उसको एडिट करने का ट्राई करेंगे या फिर लिस्ट करेंगे, वहां पे आपको तीन चीजें मिलेगी। The first thing is there will be a 5 star. और 5 स्टार हर एक चीज को एक रेफर करता है, स्टार मतलब एनी टाइम। तो वहां पे पहली जो चीज होती है, जैसे वो क्या आपका मिनट हो गया, सेकंड जो स्टार मिलेगा आपको which is something pointing to the hours, फिर डे ऑफ the month हो गया, ईयर हो गया, ये सारी चीजें वहां पे आएगी। सेकंड जो रहेगा आपका कॉलम, वो रहेगा आपका शेल स्क्रिप्ट, जहां पे आपकी शेल स्क्रिप्ट रखी हुई है और जिस शेल स्क्रिप्ट को आपने शेड्यूल करना है crontab के अंदर। और थर्ड रहेगा कि ये जो जॉब है कौन से यूजर से चलेगा। जैसे नॉर्मली जो भी जॉब चलाते हैं आप रूट यूजर से चलाते हो, और oracle के अंदर हम oracle यूजर से चलाते हैं। बट crontab में ऐड करने के लिए आपको रूट लेवल एक्सेस होने चाहिए, क्योंकि crontab के अंदर आपकी जो भी स्क्रिप्ट रहेंगी we should have the access to run that shell script. तो crontab basically it's a scheduler, और crontab के अल्टरनेटिव भी बहुत सारे, जैसे मैंने आपको विंडोज के बारे में बताया, टास्क शेड्यूलर है, कंट्रोल एम है। Control M is also one tool which is useful to schedule the job, and there are many tools which are available. Hadoop के अंदर अगर हम बात करेंगे तो ऊजी एक इकोसिस्टम पार्ट है। ऊजी के थ्रू आप हाडूप के जितने भी जॉब्स है, जैसे स्कूप जॉब हो गया, हाई जॉब हो गया, उसका भी आप वर्कफ्लो बना सकते हैं और ऊजी के अंदर आप उसको शेड्यूल कर सकते हो। So this is all about crontab. There are many things which are available, which are around the crontab as well. If you have any queries, please comment. Thank you so much for watching this video और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you, bye.